Hello students, welcome to Vidya Institute. Real number chapter class tenth case study का एक क्वेश्चन करेंगे। काफ़ी आसान क्वेश्चन है, लेकिन सीबीएसई 2022 में इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले हैं। A mathematics exhibition is being conducted in your school and one of your friends is making a model of factor tree. ये क्या है? एक factor tree है। He has some difficulty and ask for your help in completing a quiz for the audience. इस factor tree में कुछ मिसिंग है, x, y and z। तो हमें कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, तो ध्यान से समझेंगे सभी। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the value of x। तो सारा कुछ जो भी कुछ होगा वो हमारा इस factor tree से निकलेगा, जो भी आंसर होगा हमारा। तो पहला पार्ट है x की वैल्यू कैसे निकालेंगे। आप देखोगे कि x जो है 5 और 2783 x के फैक्टर हैं, तो इसका मतलब x इक्वल टू हो गया 5 मल्टीप्लाई 2783। तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं 1395, तो ऑप्शन हमारा B हो गया। सेकंड पार्ट पे आते हैं, what is the value of y। अब y आप देखोगे कि वो 2783 के फैक्टर हैं, y और ये, तो यानी हम ये कह सकते हैं कि 2783 इक्वल टू y into two five three। तो 253 से इसको डिवाइड कर लेंगे आप, तो इसको डिवाइड करके जो भी आएगा हमारा आंसर आएगा। अब यहाँ पर आप एक बात और देख सकते हो कि जो भी ऑप्शन है उनमें 23, 22, 19, 11, केवल 11 वो टर्म है जिसको इससे इंटू करेंगे तो यहाँ पे 3 आएगा, तो हमें डिवाइड करके देखने की जरूरत भी नहीं है। सी पार्ट हमारा आंसर हो गया है ना, क्योंकि सारे फैक्टर हैं। अगर 23 से आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो भी नहीं आएगा 3 यहाँ पे, 22 से और 19 से, 11 से केवल आएगा, तो ये आंसर हो गया। तो इस तरह से अगर थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो हमें डिवाइड करने की जरूरत भी नहीं है। तो थर्ड पार्ट है what is the value of z। तो z की वैल्यू निकालेंगे। Z आप देख रहे हो कि 253 और 11, 253 के फैक्टर 11 और z है, तो z इक्वल टू हो जाएगा 253 डिवाइडेड बाई 11, 23। तो बहुत ही मतलब इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the fundamental principle of fundamental theorem of arithmetic 13915 is a composite number. आप ऊपर देख चुके हो कि ये जो नंबर है ये हमारी फाइव और टू सेवन एट थ्री का प्रोडक्ट है, इसका मतलब ये कंपोजिट नंबर है। तो हमें इसमें करके देखने की ज़रूरत नहीं है कि हम इसके फैक्टर करें, ऐसा ज़रूरत नहीं है। हमारा आंसर हो गया कंपोजिट नंबर। नेक्स्ट है प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ दिस। अब one three nine five, one three nine one five के हम प्राइम फैक्टराइजेशन करके देख सकते हैं, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम टी ट्री डायग्राम से देखेंगे कि जो x है हमारा कितना है वन थ्री नाइन वन फाइव, तो इसका एक फैक्टर हमारा ये हो गया फाइव, एक हो गया y, y की वैल्यू कितनी आई थी इलेवन, एक हो गया ये इलेवन और एक हो गया ये ट्वेंटी थ्री, तो यानी फाइव इलेवन और इलेवन दो बार है और ट्वेंटी थ्री, तो फाइव इंटू इलेवन का स्क्वायर इंटू ट्वेंटी थ्री, ये हमारा आंसर हो गया। Five into eleven square into twenty three, यानी ये सी ऑप्शन हो गया हमारा। तो हमें अलग से करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारा, सारे आंसर हमें ट्री डायग्राम से ही निकालने थे। तो ये हमारा छोटा सा क्वेश्चन था, उम्मीद है सभी को समझ में आ गया होगा। Thank you very much.